हेलो स्टूडेंट्स, हमारे यूट्यूब चैनल experience tutor में आपका स्वागत है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास ट्वेल्थ का Physics, भौतिक विज्ञान का पहला चैप्टर वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। यह ट्यूटोरियल हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए है और यह सभी सिलेबसों को कवर किया जाएगा इस ट्यूटोरियल में, जैसे कि CBSE, ICSE, ISC, state boards, जैसे कि UP board, Bihar board, Rajasthan board, Madhya Pradesh board, Uttarakhand board, Jharkhand board इत्यादि इत्यादि। आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से निवेदन है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। इससे आप हमारे कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे और आपको हमेशा नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जब भी कोई वीडियो हम अपने आप चैनल पे अपलोड करेंगे। इस लेसन को हम काफ़ी सिंपल रखेंगे, एक सिंपल सा एग्जाम्पल के साथ स्टार्ट करते हैं। आप घर में भी इसे ट्राई कर सकते हैं। सूखी कंघी को सूखे बालों के साथ रगड़िए तो चट चट की आवाज़ आती है और थोड़ी देर रगड़ने के बाद आप छोटे छोटे कागज़ के टुकड़ों के पास यदि कंघी को ले जाएंगे तो वो कागज़ के टुकड़ों टुकड़े कंघी की ओर आकर्षित हो जाएंगे। यह यह क्या है? कौन सा गुण आ गया उस कंघी में सूखे बालों के में रगड़ने से? ये सब स्थिर विद्युत के कारण हुआ। इंग्लिश में इसे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स कहते हैं या स्थिर वैद्युतिकी। तो डिटेल्स में और पढ़ेंगे, जैसे कि और एक एग्जांपल ले लीजिए। जब बरसात के दिनों में जब घने बादल होते हैं तो एक गर्जन के साथ बिजली चमकती है, वो क्या है? वो भी एक एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, या अथवा हिंदी में कह लीजिए स्थिर विद्युतिकी का। तो अब हम हिस्ट्री की ओर चलते हैं कि इसका आविष्कार कब हुआ, विद्युत आवेश का आविष्कार कब हुआ। तो 600 वर्ष पूर्व, ईसा के 600 वर्ष पूर्व ग्रीस का एक वैज्ञानिक था जिसका नाम था थेल्स। उन्होंने सबसे पहले कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, प्रयोग किए अंबर के साथ। अंबर को उनके कपड़ों में, उन्हीं कपड़ों में रगड़ा गया, रगड़ा गया और उसमें एक हल्के फुल्के वस्तुओं को अपनी ओर खींचने की प्रवृत्ति आ गई, जैसे कि छोटे छोटे कागज के टुकड़े, हल्के पंख, पंखी के पंख इत्यादि, धूल के कण इत्यादि। तो इसका आविष्कार का श्रेय थेल्स को जाता है। बाद में सोलहवीं शताब्दी के बाद इंग्लैंड के एक डॉक्टर विलियम गिलबर्ट ने एक प्रयोग में पाया कि अंबर की भांति और सारे पदार्थ जैसे कांच, एबोनाइट, गंधक इत्यादि को भी रगड़ने, यदि रगड़ा जाए तो वो से, सेम प्रवृत्ति आ जाती है, इन वस्तुओं में भी आ जाती है। जब ये सारे प्रयोग हो रहे थे तो 1646 में थॉमस ब्राउन ने इस ऊर्जा का नाम विद्युत ऊर्जा रखा या इलेक्ट्रिसिटी, इंग्लिश में इलेक्ट्रिसिटी रखा। चूंकि इलेक्ट्रिसिटी का नाम इलेक्ट्रॉन के आधार पर रखा गया, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है अंबर, इलेक्ट्रॉन का मतलब होता है अंबर, इसलिए इसको इलेक्ट्रॉन के नाम पे रखा गया। तो सरल भाषा में यदि हम विद्युत को एक्सप्लेन करना चाहें, समझाना चाहें, तो ऐसे कहेंगे कि विद्युत वो ऊर्जा है जिसके किसी वस्तु में आ जाने से उसमें हल्की वस्तुओं को अपनी ओर खींचने की प्रवृत्ति आ जाती है। ठीक है, आसान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्थिर विद्युत की इसे क्यों कहा गया? क्योंकि यह विद्युत एक वस्तु से दूसरी वस्तु में मूव नहीं करता है, वो उसी वस्तु में स्थिर रहता है, इसलिए इसका नाम इलेक्ट्रोस्टैटिस्टिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अथवा स्थिर विद्युत की पड़ा। अब धन तथा ऋण आवेश, तो ये आवेश दो प्रकार के हुए होते हैं, एक धन आवेश, दूसरा ऋण आवेश। तो अमेरिकी वैज्ञानिक सन 1750 में, वैज्ञानिक का नाम था बेंजामिन फ्रैंकलिन। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दो प्रयोग किए। एक में कांच के छड़ को उन्होंने रेशम से रगड़ा और कांच के छड़ में एक आवेश आ गया। फिर दूसरे प्रयोग में उन्होंने एबोनाइट के छड़ को बिल्ली की खाल से रगड़ा तो एबोनाइट के छड़ में भी एक आवेश आ गया। लेकिन कांच के छड़ का आवेश और एबोनाइट के छड़ का आवेश के गुणों में भिन्नता, वो विपरीत थे। तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने कांच के छड़ में जो आवेश उत्पन्न हुआ उनका नाम धन आवेश रखा और ऋण आवेश रखा एबोनाइट की छड़ में, जो आवेश उत्पन्न हुआ। इस तरह से उसके बाद से धन आवेश और ऋण आवेश की परिभाषा भिन्न-भिन्न प्रयोगों में दिया गया। बाद में विभिन्न प्रयोगों से ये पाया गया कि समान आवेश में, मीन्स धन आवेश और धन आवेश में विकर्षण होगा या ऋण आवेश ऋण आवेश में विकर्षण होगा, और विपरीत आवेशों में आकर्षण के गुण पाए जाते, पाए जाते हैं, जैसे धन आवेश और ऋण आवेश में आकर्षण होंगे। और इस तरह से दो भिन्न प्रकार के आवेशों को परिभाषित किया गया। अब हम लोग पढ़ेंगे विद्युतीकरण का आधुनिक इलेक्ट्रॉन सिद्धांत। सामान्यतः ही नहीं, सारी वस्तुएं इस पृथ्वी की, इस दुनिया की, इस ब्रह्मांड की सारी वस्तुएं परमाणु से बनी होती हैं, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। अब इन परमाणु की संरचना को आप यदि ध्यान से देखें तो इनमें तीन मौलिक कण पाए जाते हैं। पहला प्रोटॉन जो धनावेशित होता है, दूसरा इलेक्ट्रॉन जो ऋण आवेशित होता है। न्यूट्रल अवस्था में, सामान्य अवस्था में प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होता है और पदार्थ न्यूट्रल होते हैं, उदासीन होते हैं, कोई उसमें चार्ज नहीं होता, कोई अभी आवेश नहीं होती है। प्रोटॉन का स्थान उसके नाभिक में, न्यूक्लियस भी कहते हैं, नाभिक के सेंटर में होता है, यह है प्रोटॉन। और इलेक्ट्रॉन विभिन्न कक्षाओं में न्यूक्लियस के पास पार विभिन्न कक्षाओं में परिक्रमा करती रहती है न्यूक्लियस की। ये है येलो में जो भी देख रहे हैं, पीला में वो इलेक्ट्रॉन्स है। ठीक है, ये कक्षा क्या है, के एल एम एन ओ पी, इस तरह से जाते हैं। इलेक्ट्रॉन में 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb charge होती है, नेगेटिव चार्ज होती है, और प्रोटॉन में plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb charge होती है। अब कोई वस्तु धन आवेशित कब हो जाता है और ऋण आवेशित कब हो जाता है, ये ध्यान से समझिए। अब न्यूट्रल अवस्था में, सामान्य अवस्था में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है।
किसी कारण बस यदि इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो जाए तो क्या होगा? प्रोटॉन की संख्या तो ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन की संख्या कम है। इससे क्या होगा? जो पॉजिटिव चार्ज है, धन आवेश है, वो बढ़ जाएगा, उस वस्तु का धन आवेश बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि प्रोटॉन की संख्या न्यूट्रॉन की संख्या से ज्यादा है और वह धन आवेशित हो जाएगा। उसी तरह यदि किसी कारण से इलेक्ट्रॉन की संख्या किसी वस्तु में बढ़ जाए, किसी परमाणु में बढ़ जाए, तो क्या होगा? उसकी नेगेटिव चार्ज, ऋण आवेश, कुल ऋण आवेश की मात्रा उस वस्तु में बढ़ जाएगी और वो ऋण आवेशित हो जाएगी। ठीक है, अब एग्जाम्पल लीजिए कांच की छड़ और रेशम में जब हम रगड़ते हैं तो क्या होता है? तो कांच की छड़ क्या करता है, वो घर्षण के वजह से वो अपने कक्षा से कुछ इलेक्ट्रॉन रेशम में छोड़ देता है। मीन्स कुछ इलेक्ट्रॉन कांच की छड़ से रेशम में ट्रांसफर हो जाते हैं और जिससे क्या क्या होता है, कांच के छड़ में न्यूक्लियस में प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या से ज्यादा होती है, इसलिए कांच की छड़ धन आवेशित हो जाता है। इसके विपरीत क्या होता है, रेशम, रेशम में कुछ इलेक्ट्रॉन वो गेन करता है तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या उसमें बढ़ जाती है और इससे क्या होता है, वो रेशम, रेशम जो है वो ऋण आवेशित हो जाती है। तो यह है इसका फंडामेंटल कि क्यों कोई वस्तु, क्यों और कब कोई वस्तु धनावेशित और ऋणावेशित हो जाते हैं। अब हम आवेश को कैसे माप सकते हैं? आवेश, किसी वस्तु में आवेश है या नहीं है कैसे हम जान सकते हैं? तो एक उपकरण है जिसका नाम है विद्युतदर्शी। तो सामान्य विद्युतदर्शी भी हो सकते हैं और थोड़ा स्पेसिफिक, थोड़ा कॉस्टली, थोड़ा महंगा विद्युतदर्शी जो है स्वर्ण पत्र विद्युतदर्शी। लेकिन काम एक ही है, लेकिन स्वर्ण पत्र विद्युतदर्शी थोड़ा और एक्यूरेट और एक्यूरेट और थोड़ा कॉस्टली होते हैं। ठीक है, तो हमारे तो सामान्य विद्युत विद्युतदर्शी का भी वही काम होता है, आ, किसी वस्तु में आवेश है या नहीं ये पता लगाना। तो आज हम लोग स्वर्ण पत्र विद्युतदर्शी के बारे में पढ़ेंगे। तो इसकी बनावट देखिए, बड़ा सिंपल है। ये कांच का बक्सा होता है और इसमें धातु की कुंडी लगी होती है और ये धातु का छड़ होता है यहाँ पे, और यहाँ पे ये रबड़ के हो, र, एक होल बना होता है जो रबड़ रबड़ के अंदर से यह छड़ जाती है। और यहाँ पे गोल्ड पत्र मीन्स गोल्ड प्लेट्स लगे होते हैं, ये ये वी टाइप के देख रहे हैं, ये गोल्ड प्लेट्स लगे होते हैं। जब किसी वस्तु को यहाँ पे लाया जाता है कि इसमें चार्ज है या नहीं, ये हमें जानना है, हाँ, तो क्या होता है, मान लीजिए इसमें चार्ज है तो आवेश है, तो इसमें ये मान लीजिए धन आवेश है, मान लीजिए इसमें धन आवेश है, तो ये धन आवेश इस छड़ से होके, ये छड़ से होके ये कहाँ आ जाता है, ये धन आवेश पूरे में फैल जाता है। और क्या होता है, पहले तो ये स्वर्ण पत्र एक दूसरे से सटे होते हैं, लेकिन जैसे ही इसमें धन आवेश आ जाता है, इसमें भी धन आवेश आ जाता है और इसमें भी धन आवेश आ जाता है, और जिसके कारण समान आवेश में क्या होता है, रिपल्सन होती है, मीन्स विकर्षण होती है, और ये विकर्षित हो जाते हैं। और इससे पता लग जाता है कि ये जो वस्तु यहाँ पे हमने सटाया था ये इस पे आवेश था। ठीक है, ये है इसका कार्यविधि और बनावट। अब हम लोग पढ़ेंगे चालक और विद्युत रोधी। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अपने से होकर बड़े आसानी से विद्युत को प्रवाहित होने देते हैं, उन्हें चालक कहते हैं, कंडक्टर, इंग्लिश में उसे कंडक्टर कहते हैं। और कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अपने से होकर विद्युत के प्रवाह को हमेशा प्रवाहित होने नहीं देते हैं या बाधा डालते हैं, तो उन्हें विद्युत रोधी कहते हैं। चालक के कुछ उदाहरण हैं मानव शरीर, सारी धातुएं, पृथ्वी इत्यादि इत्यादि, ये सब चालक हैं। और विद्युत रोधी के उदाहरण हैं ज्यादातर अधातुएं, लकड़ी, प्लास्टिक, नायलॉन, कांच इत्यादि। ठीक है, और एक श्रेणी होता है जिसे हम अर्धचालक कहते हैं, तो वो इस चैप्टर का विषय नहीं है, वो आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे दूसरे चैप्टर में। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रेरण द्वारा आवेशन। इसको समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट कीजिए। ये दो गोले हैं, इनको सटा के रखिए और ये मान लीजिए ए है। अब बी में इन दोनों गोले ये सटे हुए हैं, गोले में के पास आप एक कांच का छड़ ले जाइए। तो कांच का छड़ में कौन सा रेशम के साथ रगड़ के ले जाते हैं, तो इसमें धन आवेश होता है। और क्या होता है, तो इसके सारे इस गोले के जितने ऋण आवेश है अपनी ओर आकर्षित कर लेता है और इनके ऋण आवेश अपनी ओर आकर्षित हो जाते हैं और इस गोले के धन आवेश यहाँ पे एक दूसरी ओर रहते हैं। ठीक है, चूंकि गोला सटा हुआ है। ये हो गया बी। अब क्या करेंगे, सी में इन गोलों को अलग कर लेंगे और कांच के छड़ को ले जाएंगे, एक गो, गोले के समीप ले जाएंगे। तो फिर से ये क्या हो जाएगा, पुनरावस्था में आ जाएगी। यहाँ पे जितने ऋण आवेश इधर आ जाएंगे और धन आवेश इधर हो जाएंगे। ठीक है, ये हो गया आपका सी। अब नेक्स्ट क्या करेंगे, डी में इनको अलग कर लेंगे, कांच के छड़ को दूर ले जाएंगे। ऐसी ही अवस्था होगी और कांच का छड़ यहाँ पे नहीं होगा। तो क्या होगा, इस पे ये जो जितने ऋण आवेश इधर कांच की छड़ बाईं ओर थी वो इधर केंद्रित हो जाएंगी और ये ऋण आवेश इस गोले के धन आवेश को अपनी ओर आकर्षित करेगी। तो ये ऋण आवेश और धन आवेश आपस में आमने सामने होंगे। और जब केस ई में क्या करेंगे, इनको और थोड़ा दूर, इनके प्रभाव से थोड़ा दूर ले जाएंगे। तो क्या हो जाएगा, इसमें जो ऋण आवेश हैं वो समान रूप से वितरित हो जाएंगे, इसमें जो धन आवेश हैं वो भी समान रूप से वितरित हो जाएंगे। इस पूरी घटना को हम कैसे समझ सकते हैं, प्रेरण और आवेशन द्वारा समझ सकते हैं। तो यह प्रेरण, प्रेरण और आवेशन से ही, इसी को प्रेरण और आवेशन कहते हैं। ध्यान रखना यह है कि कांच की छड़ को पास ले जाना है, सटाना नहीं है, ये याद रखना है इसे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे विद्युत आवेश के मूल गुण। तो तीन मूल गुण होते हैं आवेश के। आवेश की योज्यता, विद्युत आवेश संरक्षित है और तीसरा है विद्युत आवेश का क्वांटमीकरण। तो पहले के बारे में पढ़ते हैं। पहले आवेश की योज्यता। आवेश की योज्यता क्या है? मान लीजिए यह एक निकाय है, यहाँ पे इस बिंदु का आवेश है Q1, इस बिंदु का आवेश है Q2, इस बिंदु का आवेश है Q3, इस बिंदु का आवेश है Q4, Q4। तो इस पूरे निकाय का आवेश क्या हो जाएगा? Q1 plus Q2 plus Q3 plus Q4। इसका अर्थ क्या हुआ? द्रव्यमान की तरह हम आवेश को भी जोड़ सकते हैं। ठीक है, द्रव्यमान की तरह आवेश भी एक अदिश राशि है, लेकिन एक भिन्नता है द्रव्यमान और आवेश में। आवेश धनावेश हो सकते हैं, ऋणावेश हो सकते हैं। तो और एक निकाय ले लीजिए ऐसा जिसका आवेश मान लीजिए Q1 है, Q2 है, माइनस Q3 है और माइनस Q4 है मान लीजिए। तो पुस पूरे निकाय का आवेश, पूरे वस्तु का आवेश क्या हो जाएगा? Q1 plus Q2 plus minus Q3 और माइनस Q4। इसे ही हम आवेश की योज्यता कहते हैं। सेकंड गुण है विद्युत आवेश संरक्षित है। इसका मतलब क्या हुआ कि आवेश को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही उत्पन्न किया जा सकता है। तो क्या हो सकता है? आवेश का स्थानांतरण होता है एक वस्तु से दूसरी वस्तु में। एग्जाम्पल ले लीजिए, एक उदाहरण ले लीजिए। जब कांच की छड़ को हम रेशम के कपड़े में रगड़ते हैं तो क्या होता है?
इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होता है कांच की छड़ से रेशम के कपड़े में। तो इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण, इलेक्ट्रॉन में कौन सा आवेश पाया जाता है? ऋण आवेश। तो ऋण आवेश का स्थानांतरण होता है, नष्ट नहीं होता है, स्थानांतरण होता है। और इससे कांच का छड़ धनावेशित हो जाता है और रेशम का कपड़ा वो ऋणावेशित हो जाता है, क्योंकि उसमें ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं पहले की अपेक्षा। तो इस तरह से आवेश को न तो नष्ट किया जा सकता है और न ही इसका उत्पन्न किया जा सकता है। तो कुल आवेश वो संरक्षित होता है। विद्युत आवेश का क्वांटमीकरण। तो विद्युत आवेश को हमेशा ई के पूर्णांक गुणज के रूप में लिखा जाता है। जैसे यदि कोई किसी वस्तु का आवेश Q है तो हम उसे N E लिख सकते हैं। N N का वैल्यू क्या होता है? N का मान पॉजिटिव या नेगेटिव हो सकते हैं, ठीक है। उसी तरह यदि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन का कैसा लिखा जाता है? माइनस ई, और प्रोटॉन को कैसे लिखा जाता है? प्लस ई, ऐसे व्यक्त किया जाता है। सबसे प्रथम फैराडे ने यह कंसेप्ट दिया था, बाद में मिल्कन ने सब नाइनटीन ट्वेल्व में इसे प्रयोग करके प्रयोग में लाया। अब एसआई मात्रक में, अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में आवेश का जो मात्रक है उसे कूलम बताया गया, कूलम, ठीक है। अब वन कूलम is equal to कितना डिफाइन किया गया? वन, जैसे I is equal to Q by T define किया, और Q is equal to I into T define किया गया। तो वन, वन का coulomb is equal to one ampere electricity या धारा एक सेकंड में प्रवाहित होता है तो उसको हम क्या कहेंगे? वन कूलम आवेश कहा जाएगा, ठीक है। एक एम्पेयर धारा एक सेकंड में प्रवाहित होता है तो उसको वन कूलम आवेश कहा गया। ठीक है, इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का आवेश 1.6 point six into ten to the power minus nineteen पाया गया। प्रोटॉन का आवेश नेगेटिव और प्रोटॉन का आवेश पॉजिटिव 1.6 point six into ten to the power minus nineteen पाया गया। आज यहीं तक रहते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे, कूलम के नियम। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्लास है ये, जल्द ही यूट्यूब में हम लोग अपलोड करेंगे। आज का क्लास समाप्त होने से पहले आप लोगों से आग्रह है, हमारे यूट्यूब चैनल के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। आपका आज का दिन शुभ हो और आपको एग्जाम्स में काफ़ी अच्छे मार्क्स आएँ। इस शुभकामना के साथ हम लोग आज का लेसन यहीं समाप्त करते हैं। Thank you very much.